जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को KP study point YouTube channel पर। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं CRPF की लेटेस्ट भर्ती के बारे में, यानी कि सितंबर और अक्टूबर मंथ में जो CRPF के तरफ से भर्ती को लेकर ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी किया गया है, उन सभी भर्ती के बारे में आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो अगर आप भी टेंथ पास है, ट्वेल्थ पास है तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों, जो हमारी फर्स्ट वैकेंसी है CRPF के द्वारा जारी किए गए वह है 24 सितंबर 2021 को इसका नोटिफिकेशन आया था, जिसमें वेरियस पोस्ट पर आपका वैकेंसी होने वाला है, यानी कि इसमें एएसआई, हेड कांस्टेबल, इसके अलावा कांस्टेबल जीडी, इसके अलावा आप सभी देख सकते हैं टेलर, कारपेंटर, मोची, कुक, वाशरमैन, काफ़ी सारे पोस्ट पर जो है वैकेंसी का डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है। और इसमें टोटल पोस्ट जो है 506 रहने वाला है। और ये नोटिफिकेशन बताया गया है अपकमिंग वैकेंसी, यानी कि ये वैकेंसी जो है आपका होने वाला है। CRPF के द्वारा जो है ये जानकारी 24 सितंबर 2021 को दिया गया था। तो ये भर्ती जो है आपको जल्द इसका फुल नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, यानी कि दिसंबर या नवंबर मंथ तक जो है आपका इसका नोटिफिकेशन जो है देखने को मिल जाएगा। नवंबर से दिसंबर मंथ तक जो है ये वैकेंसी यानी कि पूरी संभावना है। और ये जो है टेंथ पास भर्ती होता है, यानी कि अगर आप टेंथ पास है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट वैकेंसी है CRPF के द्वारा जारी किए गए वह है, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, इसका नोटिफिकेशन 25 सितंबर 2021 को आया था। और ये वैकेंसी जो है इंटरव्यू बेसिस पर होने वाला है, यानी कि इंटरव्यू के आधार पर इसमें आपका सिलेक्शन किया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये रिक्रूटमेंट जो है CRPF Mayur Vihar phase three new Delhi के तरफ से जारी किया गया है, जिसमें जो आपका पोस्ट रहने वाला है मैसन का पोस्ट है और सीवरमैन का जो है आपका पोस्ट इसमें रहने वाला है। और इसमें एक एक पोस्ट जो है दोनों वैकेंसी में दिया गया है। और पे स्केल बताया गया है कि दिल्ली गवर्नमेंट रूल के अनुसार दिया जाएगा, यानी कि दिल्ली में जो स्किल्ड या अनस्किल्ड लेबर की जो सैलरी होती है उसी के अकॉर्डिंग आपको पे स्केल दिया जाएगा। क्वालिफिकेशन बताया गया है कि इसमें जो है आईटीआई पास होना चाहिए, यानी कि अगर आप सभी इस ट्रेड में आईटीआई पास है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इसका इंटरव्यू आपका 27/10/2021 को होने वाला है और ये इंटरव्यू आपका इस एड्रेस पर कंडक्ट होने वाला है। तो अगर आप इंटरेस्टेड है, अगर आपके पास आईटीआई है इस फील्ड में, तो आप सभी इस लोकेशन पर जाकर जो है इंटरव्यू दे सकते हैं और इसमें आपका सिलेक्शन हो सकता है। तो ये जो है CRPF के तरफ से ये भी नोटिफिकेशन आया है और ये नोटिफिकेशन का डेट भी यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, जिसका इंटरव्यू 27 अक्टूबर 2021 को होने वाला है।
सबसे पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी SSC Constable GD की तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए प्रैक्टिस सेट लेना चाहते हैं तो चक्षु पब्लिकेशन के आप सभी इस बुक को परचेज कर सकते हैं। इस बुक के अंतर्गत आपको 20 प्रैक्टिस सेट, प्रीवियस ईयर के 8 सॉल्व पेपर और 3200 प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा चक्षु पब्लिकेशन का कंप्लीट गाइड, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बैंक भी मिलता है। तो आप सभी इन तीनों बुक को परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप सभी जाकर ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं या आप अपने नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इन तीनों बुक को परचेज कर सकते हैं। इसके बाद जो हमारी थर्ड नंबर की वैकेंसी है CRPF के द्वारा जारी किए गए हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं CRPF के द्वारा ये वैकेंसी जारी किया गया है और इसमें टोटल वैकेंसी आपका 38 रखा गया है और इसका लास्ट डेट 15/10/2021 तक है। और इस फॉर्म को आप सभी स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट के माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि ऑफलाइन इसका फॉर्म अप्लाई करना है। इसमें क्वालिफिकेशन 10+2 रखा गया है। और इसके अलावा आप सभी को बता दें कि इस भर्ती के अंतर्गत एज लिमिट 18 से 25 वर्ष के बीच रहने वाला है। लेकिन दोस्तों सबसे पहले आप सभी को बता दें कि जो ये वैकेंसी जारी किए गए हैं ये रिलेशनशिप वाले स्टूडेंट के लिए भर्ती है, यानी कि इसमें फ्रेशर जो कैंडिडेट है वे अप्लाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि अगर किसी के फादर जो है किल्ड इन एक्शन, मिसिंग या मेडिकली बोर्डेड आउट है तो उनके जो पुत्र या पुत्री है, यानी कि जो उनके संतान है, वे जो है इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि ये एक रिलेशनशिप की भर्ती है। तो अगर आप सभी रिलेशनशिप के अंतर्गत आते हैं या आपके भी फादर अगर जॉब करते शहीद हो गए हैं या मिसिंग है या मेडिकली बोर्डेड आउट है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है, आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बारे में मैंने कंप्लीट एक वीडियो बना दिए हैं, अगर आप सभी देखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसी फॉर्म को जो है आपको अप्लाई करना है। CRPF के द्वारा जारी किए गए जो लास्ट हमारी भर्ती है वह है, आप देख सकते हैं कमांडेंट इंजीनियर पोस्ट पर जारी किए गए हैं। और यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं CRPF यानी कि Central Reserve Police Force के तरफ से ये वैकेंसी जारी किए गए हैं, जिसमें कमांडेंट इंजीनियर और इसके अलावा एक पोस्ट और है, आप सभी देख सकते हैं डिप्टी कमांडेंट इंजीनियर पोस्ट पर ये वैकेंसी जारी किए गए हैं। तो दोस्तों इस भर्ती के बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे, क्योंकि जो ये वैकेंसी है ये जो है अगर आप पहले से एक्स सर्विसमैन जो स्टूडेंट है जो पहले से जॉब किए हैं उनके लिए है। तो इसमें जो है फ्रेशर कैंडिडेट जो है, जो फ्रेश कैंडिडेट है, जो टेंथ ट्वेल्थ पास है, वे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो इसके बारे में ज़्यादा जानकारी आप सभी को नहीं बताएंगे, लेकिन अगर आप जॉब करते हैं और इस वैकेंसी के लिए इंटरेस्टेड है तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों ये जो कुछ भर्ती थी जो कि आपका सितंबर और अक्टूबर मंथ में CRPF के द्वारा जारी किए गए थे नोटिफिकेशन, तो इन सभी भर्ती के बारे में मैंने आप सभी को एक ही वीडियो में बता दिए हैं। और जैसे ही दोस्तों आप सभी की जो अपकमिंग वैकेंसी है कांस्टेबल जीडी की हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की और इसके अलावा जो है कांस्टेबल किचन सर्विस की, एमटीएस की, ये सभी जैसे ही भर्ती आता है आप सभी को हम इस चैनल पर बता देंगे। तो अगर आप CRPF में जाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।